असलामु आलेकुम आइम तयर फ्रोम डीजीमक्स पाकिस्तान अगर आप इस बास से परिशान हैं कि आप जब भी SD कार्ड लेने के लिए मार्केट में जाते हैं तो आपको मार्केट में SD कार्ड की काफी ज्यादा टाइस देखने को मिलती हैं अब आप वहां पर जागर कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा SD कार्ड लेना चाहिए कौन सा SD कार्ड नहीं लेना चाहिए कौन सा SD कार्ड अच्छा साभीत हो सकता है क्योंकि एक अच्छा SD कार्ड सेलेक्ट करना उतना ही इंपोर्टन है जितना के एक अच्छा कैमरा सेलेक्ट करना है इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको कौन सा SD कार्ड चूज करना चाहिए अकोर्डिन तो यूर रिक्वायरमेंट क्या है उसकी कितनी टाइप्स होती है उसकी कितनी क्लासिस होती है और जो लोकल फ्रोड आजकल मार्केन काफी जा सरगरम है उसके वारे मैं आपको बताऊंगा आप उससे किस तरह से बासकती है तो वीडियो को लास तक जरूर देखें अगर आपने अभी तक हमारा जानल सब्सक्राइब करने के लिए अपने मुबाइल लैप्टोप या फिर कैमराज में तो जो पहला एजडिकार था वो 1980 में तो शीबा की एक साइंटेस ने इन्वेंट किया था और तो शीबा कंपनी नहीं 1987 में इसको मार्केट में लौच किया था एस्टी कार्ट की टोटल 4 टाइप से जिसमें SDC, SDHC, SDXC और SDUC हैं बात करें SDC की तो SDC की 2006 में लौच किया गया था SDAC stand for secure digital high capacity और अमोमन की जो capacity होती है वो दो जीबी से लेकर 32 जीबी तक होती है अब बात करें SDXC की तो SDXC 2009 में लौच हुई थी SDXC stand for secure digital extended capacity और इसकी जो capacity है यह 32 GB से लेकर 2 TB तक है अब बात करें SDUC की तो SDUC stand for secure digital ultra capacity इसकी जो capacity है यह 2 TB से लेकर 128 TB तक है और यह 2018 में लौच हुई टाइप के बाद बात करते हैं class की तो class को आप speed कह सकते हैं जितनी ज्यादा उसकी speed होगी उतनी ही तेजी से वो data को read करेगा और write करेगा मतलब के उतनी ही speed से वो data को transfer करेगा और उतनी ही speed से वो data को अपने अंदर save करेगा इसमें भी हमें types देखने को मिलती हैं UH-A1, UH-A3 इस तरह की old भी types है इसकी UH-A1 stand for ultra high speed 1, ultra high speed 3 तो जितनी ज्यादा इसकी speed होगी उतना ही ज्यादा यह read or write तेजी से करेगा अब बात करते हैं fraud की तो जो इस तरह के fraud होते हैं वो mostly हमें local shop पर देखने को मिलते हैं जो verified seller होते हैं वो इस तरह के काम नहीं करते हैं उसमें यह होता कि आप card लेने के लिए market में जाते हैं वो आपको उस card की actual price से थोड़ी price काम बताते हैं आप वो card ले तो लेते हैं लेकिन जब आप उसमें data transfer करते हैं तो अगर 32GB का card है तो वो 15-16GP में ही full हो जाता है actually वो होता ही 16GP का card है जिसको एक software के थूप 2GB किया होता है लिखा आपके सामने 22GB ही आएगा लेकिन उसमें data store 16GP या 15GB होता है इस तरह के card से बचने का सिरफ एक और most effective हाल है वो यह है कि आप authorized dealer से अपने SD card को purchase करें क्योंकि इतना टाइम किसी का बाद नहीं होता कि अगर आपने 22GB का card लिया है तो आप उसी की दुकान पर खड़े हो के 22GB data उसमें transfer करके देखेंगे और ना ही इसकी कोई actual निशानी है कि आप original और fake में किस तरह से difference देख सकते हैं अब बात करते हैं DG Max पे SD card के stock की तो हमारे stock में शामिल है 32GB 95MB per second की speed के साथ 64GB 170MB per second की speed के साथ 128GB 170MB per second की speed के साथ और इसके लाव 128GB अवेलेबल है जो के 100MB स्पीड के साथ भी हमें देखने को मिलता है यह जितने भी card है सारे SDXE है Secure Digital Expanded Capacity आप यह card हम से purchase कर सकते हैं हमारी website के through हमारे दीएकर नमबर पर राप्ता करके इसको online order प्रवा सकते हैं और आप मारे शोब पर विजट करके भी इनको पर चेस कर सकते हैं उमीद करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए informative होगी इफ यू लाइक दा वीडियो प्लीज गिव इटा थम्द अप एंड सब्सक्राइब तो आर चैनल और इन कार्ट के लिंक आपको सारे description में मिल जाएंगे आप वहाँ पर बास आनी जाकर इनको order का सकते हैं मैं मिलता हूँ आपको नेक्स वीडियो में अल्लाः आप